राम राम किसान भाइयों किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे गन्ने की फ़सल में चौड़ी पत्ती वाले जो खरपतवार अनैच्छिक रूप से उगाते हैं और हमारी फ़सलों को नुकसान पहुंचाते हैं, चाहे वो लता वाली फ़सलें हों, लपेटने वाली फ़सलें हों, चौड़ी चौड़ी पत्ती वाली होती हैं और चाहे वे मकोई घास हों। किसी भी प्रकार की यदि चौड़ी पत्ती वाली खरपतवार हमारी फ़सलों में उगाते हैं तो इनकी रोकथाम हम गन्ने की फ़सल में कैसे करेंगे, आइए हम आपको आज इसके बारे में जानकारी देंगे। क्योंकि यदि हमारी फ़सलों में खरपतवार हैं तो हमारे द्वारा दिए गए पौधों को पोषक तत्व जो दिए जाते हैं, वे इनके द्वारा अवशोषित कर लिए जाते हैं और हमारी फ़सलों को पूर्ण रूपेण पोषक तत्व नहीं मिल पाते हैं और पोषक तत्वों की कमी के होते हुए हमारी फ़सलें कमज़ोर होने लगती हैं और भरपूर उत्पादन नहीं मिल पाता है। इन सभी समस्याओं की रोकथाम के लिए हम आपको आज जानकारी देंगे कि आप किस दवा का प्रयोग करके आप चौड़ी पत्ती वाले खरपतवारों को गन्ना की फ़सल में नियंत्रित कर सकते हैं। किसान भाइयों किसान भाइयों, यदि गन्ना की फ़सल में आपकी चौड़ी पत्ती वाले खरपतवार है, जैसे कि मकोई या लता वाली कोई खरपतवार या अन्य कोई जो भी आपके गन्ने की फ़सल को नुकसानदेह होती है, नुकसान पहुंचाती है, यदि ऐसी कोई समस्या है तो किसान भाइयों आप सर्वप्रथम तो इसकी निकाई गुड़ाई करें और इसकी रोकथाम करें। यदि निकाई गुड़ाई करके आप इसकी रोकथाम नहीं कर सकते हैं तो आप इसमें Herbicide का प्रयोग कर सकते हैं, यानी कि खरपतवार नाशी का प्रयोग कर सकते हैं। तो आइए खरपतवार नाशी के बारे में हम आपको बताते हैं। खरपतवार नाशी नागा अर्जुना कंपनी का टू फोर डी, जो कि सीनियर के नाम से आता है, टू फोर डी अट्ठावन परसेंट एस एल जो तरल पदार्थ एक घोल के रूप में होता है, इसकी मात्रा डेढ़ से दो एम एल प्रति लीटर के हिसाब से घोल बनाकर अपनी खड़ी फसल पर छिड़काव करें। किसान भाइयों, तो आप चौड़ी पत्ती वाले खरपतवार को नष्ट कर सकते हैं। यही दवा अतुल कंपनी की जूरा के नाम से आती है। दवा का नाम two four D, two four D अट्ठावन परसेंट वाली एस एल जो घोल रूप में आती है, इसका प्रयोग आप एक से डेढ़ से दो एम एल प्रति लीटर के हिसाब से घोल बनाकर अपनी खड़ी फसल पर छिड़काव करें तो आप चौड़ी पत्ती वाले खरपतवारों को नष्ट कर सकते हैं। यही दवा किसान भाइयों, यही दवा C L S L company की, जो कि लूरमा के नाम से आती है, अट्ठावन परसेंट एस एल लूरमा के नाम से आती है, और आप एक से डेढ़ से दो एम एल प्रति लीटर के हिसाब से आप इसका घोल बनाकर अपनी खड़ी फसल पर छिड़काव करें तो आप अपनी गन्ने की फ़सल में होने वाले चौड़े, चौड़ी पत्ती वाले खरपतवार को नष्ट कर सकते हैं, बड़ी आसानी से मार सकते हैं और आपकी फ़सलें सुरक्षित रहेंगी। फ़सलों पर, फ़सलों को दिए गए पोषक तत्व पूर्ण रूपेण फ़सलों के पौधों को मिलेगा। किसान भाइयों, यदि आपको सी कंपनी की नहीं मिल पाती है तो आप धानुका कंपनी की टू फोर डी Weedmar super के नाम से आती है, आप इसको लेकर डेढ़ से दो एम एल प्रति लीटर के हिसाब से घोल बनाकर अपनी खड़ी फ़सल पर आप छिड़काव कर सकते हैं। खड़ी फ़सल पर छिड़काव करने से किसान भाइयों, ज़्यादा इस छिड़काव करते समय यह ध्यान रखें कि आप बराबर स्प्रे करते रहें और चलते रहें। एक जगह पर कई बार स्प्रे ना करें क्योंकि इससे फ़सलों पर नुकसान होने लगता है और फ़सलें पीली पड़ने लगेंगी। तो आप बराबर निरंतर चलते रहें और टू फोर डी के प्रयोग से आप अपनी फ़सलों को, फ़सलों में होने वाले खरपतवार नाशी जो चौड़ी पत्ती वाले खरपतवार होते हैं, जैसे मकोई घास है या लता वाली फस, कोई भी आपके उसमें चौड़ी पत्ती वाले खरपतवार हैं या कोई अन्य खरपतवार चौड़ी पत्ती वाले जो गन्ने की फ़सल में उगाए हैं और आपकी गन्ने की फ़सल को नुकसान पहुँचा रहे हैं तो आप टू फोर डी का प्रयोग करके चौड़ी पत्ती वाले खरपतवारों को नष्ट कर सकते हैं। अट्ठावन percent S L two four D आप लाकर एक डेढ़ से दो एम एल प्रति लीटर के हिसाब से घोल बनाकर अपनी खड़ी फ़सल पर छिड़काव करें। इसका प्रभाव आपकी फ़सलों पर कोई प्रतिकूल प्रभाव नहीं पड़ता है किसान भाइयों। फिर भी यह ध्यान रखें कि छिड़काव करते समय आपके खेत में नमी पर्याप्त होनी चाहिए। किसान भाइयों, नमी पर्याप्त होने से आपकी फ़सलों पर इन दवाओं का कोई प्रतिकूल प्रभाव नहीं पड़ता है। चौड़ी पत्ती वाले जितने भी खरपतवार हैं, वह स्वतः ही नष्ट हो जाते हैं। इसका रिज़ल्ट आपको पाँच से सात दिन में मिल जाए, मिल जाता है। सभी प्रकार के चौड़ी पत्ती वाले खरपतवार नाशी जो गन्ने की फ़सल में उगाते हैं, वह पीले पड़ने लगते हैं और सूखने लगते हैं। किसान भाइयों, टू फोर डी अलग अलग कंपनियों की अलग अलग नामों से आती हैं, जैसे कि हमने आपको दिखाया है नागार्जुना कंपनी की सीनियर के नाम से, जूरा की अतुल की जूरा के नाम से, धानुका की Weedmar सुपर के नाम से और सी एस एल कंपनी की लोनमा के नाम से आती है। सबका रिज़ल्ट एक समान है, सबका प्रभाव एक समान है और इसकी मात्रा भी लगभग सबकी समान है, डेढ़ से दो एम एल प्रति लीटर के हिसाब से। किसान भाइयों, यह जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद, ताकि इस माध्यम से आपको अगली वीडियो मिल।